नमस्कार, मेरा नाम पड़ेगा अंकित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Kisan Tak. Shade net house, poly house, shade net house, आप तमाम चीज़ों को देखते होंगे, लेकिन आज हम आपको बताने का प्रयास करेंगे कि शेड नेट हाउस और पॉली हाउस में क्या अंतर है, आखिरकार शेड नेट हाउस के क्या फ़ायदे होते हैं और किन किन चीज़ों के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ये सब कुछ आज बताने का हम प्रयास करेंगे इस वीडियो में। और इसके लिए हमारे साथ रहेंगे रोहतास के कृषि विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर रतन कुमार, जो पूरी शेड नेट हाउस के पूरे उपयोग को बताएंगे और विशेष तौर से शेड नेट हाउस के फायदे के बारे में बताएंगे कि शेड नेट हाउस लगाने के क्या मुख्यतः फायदे हो सकते हैं। तो आइए मिलाते हैं आपको डॉक्टर रतन कुमार से और जानते हैं पूरी कहानी शेड नेट हाउस की।
नमस्कार किसान भाइयों, मैं डॉक्टर रतन कुमार आप लोगों के बीच कृषि विज्ञान केंद्र रोहतास विक्रमगंज से जुड़ा हुआ हूं। मैं kisan tak India today group से जुड़ा हुआ हूं, उनके चैनल से जुड़ा हुआ हूं। मैं आप लोगों को आज पॉली हाउस के बारे में अभी बता करके मैं आपको बताना चाहूँगा कि पॉली हाउस और शेडनेट में, पॉली हाउस में हम कंट्रोल्ड वे में किसी चीज़ की खेती कर सकते हैं जिससे कि हमको अग्रिम लाभ हो। इसमें वैसे खेती करना है जब मौसम में अगर कोई चीज़ नहीं है तो उस प्रकार के खेतों को, जैसे शिमला मिर्च है, आप लोगों को खीरा है, गोभी है, जरबेरा है, तो ये सब चीज़ें आप लोगों को पॉली हाउस के अंदर करने से शुद्ध लाभ जो हो वो बहुत ही ज़्यादा मिलेगा। साथ में ऑर्किड्स की खेती भी की जा सकती है। लेकिन शेड नेट जो होता है, जैसे कि नाम ही है शेड, मतलब छाया, तो छाया में हम लोग खास करके इसमें जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो नर्सरी के पौधों को तैयार कर इसको रखने के लिए इसमें इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये छायादार स्थान में हम इसमें खेती भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें कंट्रोल्ड नहीं होगा, इसमें हमारे अंडर नहीं होगा। अगर बारिश होगी तो पानी यहाँ पर भी विद्यमान होगा। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर आपको विभिन्न प्रकार के आम के पौधे मिल जाएंगे, आपको मोरिंगा के पौधे मिल जाएंगे, आपको अन्य पौधे मिल जाएंगे, आपको अभी टमाटर लगा हुआ मिल जाएगा। लेकिन ख़ास करके मैं आपको बताऊं कि इसमें जो भी चीज़ें हैं वो ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो शेड नेट में रखे हुए चीज़, जो पौधे छोटे छोटे हैं, जो नर्सरी की अवस्था के पौधे हैं, जैसे आम का पौधा तैयार करके इसके अंदर रखा जा सकता है, जैसे पपीता का पौधा तैयार किया जाता है, इसमें छोटे बहुत मैं पपीता भी लगाने, देखिए पपीता ये रोग मुक्त पपीता है और इसमें लग सकता है। लेकिन इस पौधा लगाने से ज़्यादा अच्छा और ज़्यादा इसमें फ़ायदे का सौदा है कि इसमें नर्सरी वाले पौधों को रखें, उसका कंट्रोल अवस्था में रहेंगे, क्योंकि पौधा वो नन्हे और सुसुप्त होते हैं, छोटे होते हैं, तो वो पौधा जो होते हैं वो हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसको रख कर करके हम ध्यान में रख के अगर यहाँ पर हम नर्सरी में शेडनेट के अंदर पौधों को रखें, जिससे कि पौधों का जीवन काल भी अच्छा होगा और पौधा को यहाँ बिक्री भी किया जा सकता है। इसमें विभिन्न प्रकार के पौधों को तैयार कर रखा जा सकता है।
सर, आखिरी सवाल ये है कि जो चीज़ें हम बता रहे हैं आप कि शेड नेट हाउस के बारे में, तो किसान इसमें खेती उती चीज़ें करते हैं, तो उनके लिए क्या कहेंगे कि इसके लिए विशेष तौर से नर्सरी वर्सरी के लिए ही रख रहा है खर्च?
ये सबसे ज़्यादा किसानों को मैं खास करके ये भी बताना चाहूँगा, देखिए आगे भी लगा हुआ है, देखिए अभी हमने नर्सरी लगाया हुआ है, तो किसानों को इसमें बताना चाहूँगा कि इसमें सब्जी के बिचड़ा को तैयार करने के लिए किसानों को सब्जी का बिचड़ा तैयार करना है, किसानों को नर्सरी में फल वाले पौधे तैयार कर करके उसको रखना है। तो ये सारे चीज़ें जो भी चीज़ें हैं यहाँ पर विद्यमान, उसको किसानों को करना क्या है कि इस नर्सरी में अगर उगाएंगे तो उनमें शेडनेट के अंदर तो उसमें वो ज़्यादा ग्रो करेंगे और साथ ही साथ उसमें मोर्टेलिटी बहुत ही कम होगा ओपन की अवस्था में। जैसे हम अभी मान लीजिए बारिश होगी, आंधी चलेगा, तो इसमें कहीं ना कहीं कुछ हद तक ओले गिरेंगे, तो ये बहुत ही हद तक इसको प्रोटेक्ट करेगा। तो इस संभावनाओं को देखते हुए किसानों से अनुरोध करेंगे कि इसमें नर्सरी जो लगाएं वह ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बनस्पत की खेती करें। नर्सरी तैयार करके छोटे छोटे सब्जियों के बिचड़े को तैयार कर करके बेची जा सकती है, जो कि बहुत ही आमदनी का एक अच्छा स्रोत होगा। साथ ही शॉर्ट ड्यूरेशन सब्जियां जैसे है धनिया है, जैसे धनिया के अभी आप थोड़े दिनों में धनिया का रेट 100 रुपये किलो हो जाएगा। आप इस शेड नेट के अंतर्गत धनिया अगर लगा करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। टमाटर भी अब धीरे धीरे टमाटर का रेट 40 रुपये 50 रुपये होगा और इस शेड नेट के में आप टमाटर को भी लगा करके अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। तो ये चीज़ें साथ में आपको मैंने जैसे बताया कि इसमें आम, इसमें पपीता, इसमें अन्य फलदार पौधों को, जैसे आपको मैं दिखा दूं कि अभी ये ड्रैगन फ्रूट्स का पौधा है जो कि हम इस शेड नेट के अंतर्गत तैयार करके रखते हैं। तो ये ड्रैगन फ्रूट्स को फिर हम इसको यहाँ से सेल करते हैं। तो ये ड्रैगन फ्रूट्स जो है, हम आप जानते हैं कि ये 400 से 500 रुपये किलो हमारे बाज़ारों में बिकता है। तो इसका भी पौधा यहाँ पर तैयार किया जाता है, जिसकी कीमत, एक पौधे की कीमत लगभग 60 रुपये है। तो ये मैं आपको बताऊं कि ये शेड नेट के अंतर्गत बहुत ही प्रभावकारी और बहुत ही लाभदायक है। अगर शेड नेट का इस्तेमाल हम नर्सरी को ग्रो करने, नर्सरी वाले पौधों को तैयार करने, उसके को रखने, इन सब चीज़ों में अगर करें तो हमारे को ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा।
एक छोटा सा शेड नेट हाउस के लिए क्या खर्चा आएगा सर, क्या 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 रखना है?
एक छोट किसानों को, किसान अगर इसमें खुद से भी शेडनेट बना सकते हैं।
एक बड़े स्तर का किसान खेती सब्जियों की खेती
अगर किसानों के पास बांस बल्ली है, शेडनेट ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है। शेडनेट अगर मैं 50 बाई 1.25 मीटर का, 50 मीटर लंबा और 1.25 मीटर चौड़ा का, अगर मैं इसमें 3 तरह के शेडनेट आते हैं। मैं किसान भाइयों को बताना चाहूँगा कि 50% वाला, 50% मतलब धूप की अवस्था जो होगी वह बाहर में जो अगर 100% है तो उसके अंदर 50% आएगी। 75% वाला अगर बाहर में धूप 100% है तो उसके अंदर मात्र 25% धूप आएगी, 75% छाया की अवस्था बनेगी। साथ में 90% खास करके गर्मी के मौसम में 90% वाला ज़्यादा लाभदायक होता है। या अगर मीडियम को ध्यान में रखें जिसमें सभी प्रकार के अगर उसमें शेडनेट में पौधे तैयार करते हैं तो आपको 75% वाला ज़्यादा लाभकारी होगा नेट खास करके।
कहाँ से खरीदे?
और यह नेट आपको आसानी से हर जगह पटना में गांधी मैदान के पास किसी भी उद्यान के जो दुकान है जो कि उद्यान से संबंधित चीज़ें को बिक्री करते हैं वहाँ प्राप्त करी जा सकती है। और ये खास करके गांधी मैदान वाले एरिया में तो खास करके पटना में आसानी से बहुत ही सस्ती दर में। अब मैं आपको बताऊं कि 50 बाई 1.25 मीटर का कीमत लगभग जो कि 50% तक वाली है तो लगभग उसका 2200 से 2500 रुपया पड़ता है। इसी तरह से 75% वाला का कीमत 3500 से 2500 के बीच में, depend upon the quality of shade net ये पड़ता है। साथ में 90% वाला का कीमत जो है वो 3200 से लेकर के 4000 के बीच में पड़ता है। तो ये किसान भाई अगर इस चीज़ का अगर ख्याल रखेंगे तो शेडनेट को खुद से भी तैयार करके, और जब भी कभी शेडनेट ख़राब हो जाएगा तो उससे कम कॉस्ट में भी बदलाव किया जा सकता है उसको। तो इसलिए शेडनेट में किसान भाई खास करके सब्जियों का बिचड़ा तैयार करने, जो कि बेमौसम में भी कुछ हद तक छोटे जो सब्जियां, छोटे छोटे सब्जियां जो हैं जैसे टमाटर है, इस प्रकार के सब्जियों को आप, मिर्च है, इस प्रकार के साथ ही साथ जो पौधे ग्रो करते हैं, आम है, पपीता है, इस प्रकार के फसल को हम इसमें रख भी सकते हैं तैयार।
एक छोटा सा शेड नेट हाउस करने में कितना खर्चा लगेगा? पौधे के बड़े पौधे रख सकते हैं कि छोटे ही पौधे रख सकते हैं फल के?
पौधे छोटे ही, फल के छोटे ही पौधे इसमें लगेंगे, बड़े पौधे की इसमें संभावना नहीं है।
अच्छा, तो जी हाँ, ये थे शेड नेट हाउस के फ़ायदे और विशेष तौर से नर्सरी जो तैयार किए जाते हैं उनके लिए ये पौधे काफ़ी, ये जो शेड नेट हाउस है काफ़ी कारगर साबित हो सकते हैं। साथ ही साथ छोटे छोटे सब्जियों की जो खेती है उसकी भी खेती आसानी से इसमें की जा सकती है। तो हमने इस शेड नेट हाउस के बारे में बताने का प्रयास किया, साथ ही साथ पॉली हाउस और शेड नेट हाउस के अंतरों को बताने का भी हमने इस वीडियो में बताने का प्रयास किया। तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो kisan tak channel को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
हमसे है दुनिया, हमें कुछ करके दिखाना है। मिट्टी मेरी सेहत मेरी, खेती का नया जमाना है। kisan tak, खाना है तो उगाना है।